नोबल पुरस्कार। सन उन्नीस सौ इक्यावन में सूकी को शांति के लिए नोबल पुरस्कार दिया गया था, जबकि वह नज़रबंद थीं। उनके अनुपस्थिति में उनके पुत्र ने नोबल पुरस्कार प्राप्त करते हुए भाषण दिया था। उसके अंश निम्नलिखित हैं। वह ये भाषण कुछ इस तरह देंगी कि ये नोबल पुरस्कार वो अपने लिए नहीं, बल्कि अपने देशवासियों के नाम पर लेंगी। ये पुरस्कार भी उन्हीं का है। बर्मा में अनेक वर्षों से एक लंबा संग्राम चल रहा है, जो कि शांति, स्वतंत्रता एवं लोकतंत्र के लिए है। उसमें जीत भी उन्हीं की होगी। मेरे अपने विचार में वे अपने संपन्न और त्याग की एक ऐसी निशानी बन गई है, जिसकी द्वारा आप बर्मा के नागरिकों की दुर्दशा देख सकते हैं। गाँव में रहने वाले लोगों की दुर्दशा, युवा लोगों की परेशानियाँ जो बर्मा की आशा हैं, जो बर्मा के जंगलों में भागकर छुप गए हैं और जिनकी मलेरिया से मौत हो रही है, कैदियों को जेल में यातनाएँ दी जाती हैं। अंत में वो कहती कि बर्मा में लोकतंत्र के लिए जो संग्राम हो रहा है, वो वहाँ के लोगों का संग्राम है, जिसके ज़रिए वे इस विश्व समुदाय में एक संपूर्ण और अर्थपूर्ण जीवन, स्वतंत्रता और बराबरी से जीना चाहते हैं।